दोस्तों आप सभी का स्वागत है टेक एक रार यूटूब चैनल पे इस वीडियो में आपको बताएंगे PM किसान सम्मानिधी योजना का जो भी आपका वेब साइट था पहले आपको नया आपको इहाँ पर चेंज कर दिया गया है तो दोस्तों आपको अपना जो PM किसान सम्म लिखने को मिल जाएगा तो दोस्तों आपको अपना बेनिफीसरी को कैसे चेक करेंगे स्टेटस अपना पेमेंट स्टेटस कैसे चेक करेंगे इस वीडियो में आपको पुरी जानकारी लाइप पुरूप के साथ बताने वाले हैं और वीडियो आपको पसंद आए तो टेक यूटूब चैनल को सब्स्राइब जरूर किजेगा जले फ्रेंड वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तों को पी युम किसान संभान दी योजना का बेनिफिसरी स्टेटस या तोigkeit तेस्ट आप चेक करने के लिए आपको पना पीम लिखना होगा यहांपर पीम किसान लेना होगा जैसे आप first वाले site पर आप click करेंगे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको बताया गया है कि 17 अक्टूबर को आपको यहाँ पर payment आपका जो भी installment आपको एकाउंट में यहाँ पर भेजी गई है आप देख सकते हैं आपको website पर आपको दिख रहा है और आपको यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको किसी भी तरह के कोई भी जानकारिक PM किसान सम्मानिधी योजना से आपको benefit लेने में आपको दिक्कत आ रहे हैं तो आपको इस number टॉल फिरी number आपको यहाँ पर दिया गया है इस पर call करके किसी भी तरह का question आप कर सकते हैं आप यहाँ पर आपको slide उपर करेंगे आपको यहाँ पर देख सकते हैं PM किसान सम्मानिधी योजना का जो भी side है यहाँ पर कुछ अलग interface में आपको यहाँ पर नए look में आपको यहाँ पर बताया जा रहा है और यहाँ पर देख सकते हैं कि आप slide नीचे करेंगे उपर आपको यहाँ पर देख सकते हैं KYC, EKYC का option आपको दिख रहा है और आपको यहाँ पर new farmer का option दिख रहा है new farmer registration का और यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको beneficiary status तो दोस्तों आपको अपना beneficiary status में आपको KYC आपका complete है क कि नहीं और आपका KYC हो गया है कि नहीं पूरी डिटेल आपको beneficiary status में आपको देखने को मिल जाएगा तो क्या करना होगा आपने beneficiary status पर आपको क्लिक करना होगा जैसे beneficiary status पर आप क्लिक करेंगे या तो आपके पास जो register मोबाइल नंबर आपका PM के किसान सम्मानी धी योजना में आपका register और यहां पर इंटर किजिएगा और अपना जो capture को इस box में इंटर करके get data पर आपको क्लिक कर देना होगा तो दोस्तों आपको अपना registration number नहीं है आपका register number मोबाइल नहीं है तो आप यहां पर registration number आपने देख सकते हैं PM किसान सम्मानी धी योजना का registration number जो भी आपने करवाया था वो registration number यहां पर इंटर करेंगे capture इंटर करेंगे और यहां पर capture इंटर करके get data पर आपको क्लिक कर देना होगा तो हमने यहां पर mobile number के तुरू करेंगे तो अपना जो mobile number है mobile यहां पर आ रहेंगे और यहां पर capture capture इस बॉक्स में इंटर करेंगे गेट डाटा पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों हम यहां पर अपना capture इंटर करके get data पर क्लिक करेंगे हमारा जो PM किसान सम्मानी धी योजना का जो भी beneficiary list है आप यहां पर देख सकते हैं कि हमारा जो KYC status है यहां पर हमारा payment काद कितने हमको payment मिल चुका है देख सकते हैं KYC done यहां पर है हमारा जो KYC है यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर done बता रहा है कि आपका successfully authenticate KYC आपका demo आपका जो भी है आपका successfully हो चुका है और आपको कितना बार आपका installment आपको मिला है यहाँ पर देख सकते हैं आपको पूरी detail आपको यहाँ पर दिखाई जाता है किस date में आपका PM किसान सम्मानेदी योजना का कितना आपको मिला है पूरी detail और कौन सा bank account में आपको जा रहा है आपको bank account का नाम यहाँ पर दिखेगा और आपका bank account का number आपको आखिरी का यहाँ पर दिखेगा तो दोस्तों ऐसे आप जितना आपको installment आपको PM किसान सम्मानेदी योजना का आपको मिला है पूरी list आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है तो दोस्तों आपको ऐसे ही आप अपन जो भी PM किसान सम्मानिदी योजना का KYC स्टेटस और पेमेंट स्टेटस और बेनिफिसरी स्टेटस को आप ओनलाइन चेक कर सकते हैं अपने मोबाइल के तुरू तो दोस्तों आपको एक वीडियो पसंद दया हो तो टेक एक रार चैनल को सब्स्राइब किजेगा और वीडिय इस वीडियो में तब तक क्लिए ठीक है बाई थैंक यू